हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल learn technical में। फिर से दोस्तों नई जॉब की इंफॉर्मेशन लेके आया हूँ। दो रिक्रूटमेंट है। पहली रिक्रूटमेंट आ रही है साउथर्न कमांड मिलिट्री हॉस्पिटल की तरफ से और दूसरी जो रिक्रूटमेंट है वो आ रही है सेंट्रल कमांड मिलिट्री हॉस्पिटल की तरफ से। दोनों ही रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन अलग अलग है, दोनों का क्राइटेरिया लगभग सेम ही है। दो पोस्ट के लिए आवेदन मांगे गए हैं। सबसे पहले कुक की रिक्रूटमेंट है और वार्ड सहायिका की रिक्रूटमेंट है। पहली जो नोटिफिकेशन है इसमें 67 वैकेंसीज है। दूसरी जो नोटिफिकेशन है उसमें टोटल वैकेंसी जो है वो 88 है, जिसके लिए आप ऑल ओवर इंडिया से अपनी एप्लीकेशन भेज सकते हैं। अलग अलग लोकेशन है, बहुत सारी लोकेशन है जहाँ पे आवेदन मांगे गए हैं। आपका जो जॉब लोकेशन रहेगा वो मिलिट्री हॉस्पिटल्स में ही रहेगा। मिलिट्री हॉस्पिटल में आपको जो है वो काम करना पड़ेगा और ये रिक्रूटमेंट जो है वो एक तरह की परमानेंट रिक्रूटमेंट है। 18 से लेकर 25 साल तक आपकी एज है, आपने टेंथ कर रखी है, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। दोनों नोटिफिकेशंस के बारे में लोग डिटेल में जो है वो बात करने वाले हैं, कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सिलेक्शन प्रोसेस कैसा रहेगा, कैसे एप्लीकेशन भेजनी है। तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को ध्यान से देखिए, कंप्लीट देखिए, ताकि आपको हर एक चीज़ हर एक डिटेल का पता चल जाए। तो एक एक करके हम लोग जो है वो दोनों नोटिफिकेशन के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं साउथर्न कमांड मिलिट्री हॉस्पिटल की तरफ से ये जो नोटिफिकेशन जारी करा गया है अहमदनगर की तरफ से। इसमें लोकेशन आपका अहमदनगर में रहेगा। कुक की रिक्रूटमेंट है, वार्ड सहायिका की है, 57 वार्ड सहायिका की पोस्ट के लिए पोस्ट है, माफ़ कीजिएगा, और 10 जो है वो कुक की रिक्रूटमेंट है जिसके लिए आवेदन मांगे गए हैं। कुक के लिए अगर आपने टेंथ कर रखी है, साथ में आप जो है वो इंडियन कुकिंग जानते हैं, प्रोफिशिएंसी है आपकी ट्रेड में, तो आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। 18 से लेकर 25 साल तक एज का क्राइटेरिया है। वार्ड सहायिका के लिए 57 वैकेंसीज है, टेंथ पास हैं आप, एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। डिजायरेबल यहाँ पे लिखा गया है कुछ, लेकिन आपने अगर सिंपल टेंथ कर रखी है आप बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। 45 डेज़ का आपको टाइम दिया गया है, आप एक मंथ का लेके चलिएगा। 45 डेज़ के अंदर आपकी ऑफलाइन एप्लीकेशन उनके बताए हुए एड्रेस पे पहुंच जानी चाहिए। एप्लीकेशन फ़ीस की बात कर लेते हैं तो एप्लीकेशन फ़ीस दोस्तों मात्र सौ रुपये की आपको पे करनी है, जो कि पोस्टल ऑर्डर के थ्रू पे करनी है, फेवर में रखनी है, the commandant military hospital Ahmednagar. और यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्मेट एक अटैच है, उसको फिल करना है, चाहे तो हिंदी में चाहे इंग्लिश में। फिल करने के बाद ऊपर एनवलप पे लिख देना application for the post of, किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, कुक के लिए या वार्ड सहायिका के लिए। उसके बाद आपके सपोर्टिव डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपीज लगानी है और उसके बाद सौ रुपये का जो आपका सेल्फ एड्रेस्ड एनवलप है उसके ऊपर सौ रुपये का आपको जो है वो पोस्टल ऑर्डर लगाना है और यो फेवर में रखना है the commandant military hospital Ahmednagar. और उनके बताए हुए एड्रेस पे आपको वो एप्लीकेशन फॉर्म के साथ सपोर्टिव डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपीज भेज देनी है। एड्रेस भी आपको इसी नोटिफिकेशन में मिल जाएगा। यहाँ पे ये देखिए नीचे एड्रेस जो है वो प्रॉपर दिया हुआ है कि आपको कहाँ पे अपनी एप्लीकेशन भेजनी है। एप्लीकेशन आप हिंदी में फिल कर सकते हैं, इंग्लिश में कर सकते हैं, ये आपके अपने ऊपर है। इसके अलावा सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग जरूर होगी। सब्जेक्ट की बात करें, general intelligence, reasoning, general awareness, general English, numerical aptitude, ये सारे सब्जेक्ट्स जो है वो आने वाले हैं। और ये एप्लीकेशन फॉर्मेट है जो आपको फिल करके साथ में सपोर्टिव डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपीज लगा के उनके बताए हुए एड्रेस पे भेजना है। एक पिक्चर यहाँ पे अटैच करिएगा, दो तीन साथ में लगा दीजिएगा, अगर ये मिसप्लेस हो जाती है तो वो दूसरी पिक्चर जो है आपके काम आ जाएगी। तो ये दोस्तों नोटिफिकेशन था पहला। अब बात करते हैं जो दूसरा नोटिफिकेशन उनकी तरफ से जारी करा गया है, ये आ रहा है सिविलियन ग्रुप सी की पोस्ट के लिए सेंट्रल कमांड में। अलग अलग लोकेशन है। लोकेशंस की बात करें फैज़ाबाद, गया, इसके अलावा लखनऊ है, आगरा है, बरेली है, देहरादून है, और भी बहुत सारी लोकेशन है। अलग अलग यहाँ पे देखिए नंबर ऑफ पोस्ट हैं जिसके लिए आवेदन मांगे गए हैं। और यहाँ पे सेम क्राइटेरिया जैसा मैंने आपको पहले बताया, कुक की पोस्ट है, वार्ड सहायिका की है। कुक के लिए आपको जो है वो इंडियन कुकिंग जो है वो आनी चाहिए और इसके अलावा टेंथ पास हैं, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। वार्ड सहायिका के लिए आप बिल्कुल फ्रेशर हैं, आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। सेम 45 डेज़ का आपको टाइम दिया गया है, आपकी एप्लीकेशन पहुंच जानी चाहिए। सेम तरीके से आपको जो है एप्लीकेशन भेजनी है, सेम सारा कुछ है, लेकिन यहाँ पे जो है वो एक चीज़ जो है आप ध्यान दीजिएगा कि एक तो एड्रेस चेंज है जहाँ पे आपको पोस्टल ऑर्डर फेवर में रखना है, कमांडेंट MH जबलपुर में रखना है, और दूसरा जो है जो आपको एप्लीकेशन भेजनी है वो भी जबलपुर में भेजनी है। बाकी सारा क्राइटेरिया लगभग सेम ही रहेगा। ये देखिए यहाँ पे आपको एप्लीकेशन भेजनी है, headquarter central command military hospital Jabalpur MP, यहाँ पे आपको भेज देनी है। इसके अलावा जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस है वो भी लगभग सेम ही रहेगा और ये एप्लीकेशन फॉर्म है जो आपको भेजना है सेम तरीके से। तो ये दोनों नोटिफिकेशन दोस्तों जारी करी गई हैं, आप चाहें तो इनको रीड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हमारी वेबसाइट पर जाएंगे, वहाँ पे सारी जानकारी लिखी मिल जाएगी, उस जानकारी को रीड करिए और अगर आपको लगता है आप एलिजिबल है तो आप ज़रूर इसके लिए जो है आवेदन कर सकते हैं। So thank you very much दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। अगर वीडियो में कुछ अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, उनकी भी हेल्प हो जाएगी। और मिलेगी ऐसी किसी नई Job Update के साथ दोबारा से, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।